To my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम JAC Board Class 8 के विज्ञान का मॉडल क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन को देखेंगे। इसमें आपका टोटल 50 मार्क्स है और इसमें टोटल क्वेश्चन भी 50 है। सभी प्रश्नों का एक अंक निर्धारित किया गया है और इसमें चार विकल्प आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आप क्वेश्चन क्या है। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, तो इसको पूरा जरूर देखिए। आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, कोशिकाओं का वह समूह जिसकी रचना, उद्गम तथा कार्य समान हो उसे क्या कहते हैं? तो ऐसे जो कोशिकाओं के समूह है उसको ऊतक कहा जाता है। दूसरा क्वेश्चन, एक कोशिकीय जीव कौन सा है? तो एक कोशिकीय जीव अमीबा है। तीसरा क्वेश्चन, सजीव के शरीर की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्या है? तो संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई शरीर की कोशिका को कहा जाता है। चार नंबर क्वेश्चन, निम्न में से अधातु कौन सी है? तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन में सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन दिया गया है और एक को ऑप्शन है इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, क्योंकि ये सभी ही अधातु है। पाँच नंबर क्वेश्चन, निम्न में से धातुओं का उपयोग कहाँ किया जाता है? पटाखों में, उर्वरक में, खाना बनाने के बर्तन में। तो धातुओं का जो उपयोग होता है वो इन सभी में किया जाता है। छह नंबर क्वेश्चन, कौन सी एकमात्र अधातु है जो विद्युत की सुचालक होती है? अधातु प्रायः विद्युत की कुचालक होती है, जिससे विद्युत एक सिरे से दूसरे सिरे नहीं पहुंचती, लेकिन एक ही अधातु है जो विद्युत का सुचालक है और वो है ग्रेफाइट। सात नंबर क्वेश्चन है आपका, सूक्ष्मजीव की वृद्धि को रोकने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? नमक, खाद्य तेल, चीनी, ये तीनों का ही उपयोग किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। आठ नंबर जो क्वेश्चन है वो है, लेग्यूम पौधे की जड़ों में कौन सा जीवाणु उपस्थित होता है? तो लेग्यूम जो पौधे होते हैं उसकी जड़ों में राइजोबियम नामक का जीवाणु पाया जाता है। नौ नंबर क्वेश्चन, भिंडी की पीत किस सूक्ष्मजीव से होता है? ये होता है ऑप्शन डी, विषाणु से। दस नंबर क्वेश्चन, विद्युत द्वारा किसी पदार्थ को किसी वांछित धातु को निक्षेपित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है विद्युत लेपन। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, कौन सा घोल विद्युत का कुचालक होता है? तो आशुद्ध जल जो होता है, यानी शुद्ध जल जो होता है जिसका पीएच मान सात होता है, वो क्या होता है? विद्युत का कुचालक होता है। बारह नंबर क्वेश्चन, विद्युत अपघटक का क्या उपयोग है? विद्युत अपघटन का उपयोग जो है वो है धातुओं के निष्कर्षण में, धातुओं के शुद्धिकरण में, इलेक्ट्रो प्लेटिंग में और ऑप्शन डी सभी। तो ये सभी आंसर सही हो जाएगा। तेरह नंबर जो क्वेश्चन है वो है, निम्न में से कौन जीवों के जनन की अलैंगिक विधि है? तो अलैंगिक विधि पूछा है तो इसमें सही आंसर हो जाएगा निषेचन, ठीक है। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, बाह्य निषेचन इनमें से किसमें होता है? तो बाह्य निषेचन पूछा है तो इसमें क्या होगा? मछली में, स्टारफिश में, मेढक में। तो इसका भी आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, सभी में बाह्य निषेचन होता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, निषेचन के परिणाम स्वरूप क्या बनता है? तो निषेचन के परिणाम स्वरूप जो बनता है वो बनता है आपका युग्मनज, ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन, दो सतहों पर संपर्क के कारण कौन सा बल लगता है? दो सतहों पर संपर्क से जो बल उत्पन्न होता है वो होता है आपका घर्षण। सत्रह नंबर क्वेश्चन, एकांक क्षेत्र पर कार्यरत बल को क्या कहते हैं? तो कार्यरत बल को कहा जाता है आपका दाब, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दाब। अठारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में बलों में कौन सा संपर्कित बल है? तो इसका सही आंसर है आपका पेशीय बल। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य नाभिकीय अभिक्रियाओं द्वारा क्या उत्पन्न होता है? नाभिकीय जो अभिक्रिया होती है आपको पता होगा सूर्य में हमेशा ये चलती रहती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोनों, क्योंकि ऊष्मा और प्रकाश दोनों ही, एक ताप बनता है और एक प्रकाश जिससे हम दिन के उजाले में देख सकते हैं, तो ये दोनों हो जाएगा इसका सही आंसर। फिर है कौन, कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? यहाँ पे ईंधन थोड़ा स्पेलिंग गलत है इसमें, तो इसमें से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो नहीं है जीवाश्म ईंधन, वो हो जाएगा आपका प्राकृतिक गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी पदार्थ के दहन के लिए क्या आवश्यक है? प्रकाश, किसी पदार्थ के दहन के लिए पूछा है आवश्यक वस्तु, तो ये हो जाएगा सभी, क्योंकि दहनशील पदार्थ होना चाहिए, ज्वलन ताप होना चाहिए, उसमें ऑक्सीजन, जलने के लिए ऑक्सीजन होना काफ़ी आवश्यक है। तो क्या है, इनमें से सभी जरूरी है, तो इसका सही आंसर इनमें से सभी होगा। बाईस नंबर जो क्वेश्चन है वो है, जीवन काल की वह अवधि जब शरीर में ऐसे परिवर्तन होते हैं जिनके परिणाम स्वरूप जनन परिपक्वता आती है, किस अवस्था में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, किशोरावस्था में। तेईस नंबर क्वेश्चन, क्रोध, चिंता एवं उत्तेजना की अवस्था में कौन सा हार्मोन उत्तरदायी है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, एड्रीनेलिन, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन, बच्चे के लिंग निर्धारक निर्धारण के लिए कौन उत्तरदायी है? कौन उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पिता। आपको पता होगा महिलाओं में एक्स एक्स होता है और पुरुषों में एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं। एक्स और एक्स गुणसूत्र मिलने से जो संतान है उसका जो लिंग होता है वो स्त्रीलिंग होता है, और जब एक्स के साथ वाई गुणसूत्र मिलता है तो जो संतान होती है वो पुल्लिंग होता है, ठीक है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, यदि आपात कोण का मान 30 डिग्री है तो परावर्तन कोण का मान कितना होगा? तो परावर्तन कोण का मान होगा आपका 30 डिग्री। 26 नंबर क्वेश्चन, समतल दर्पण से बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो प्रतिबिंब जो होता है वो आभासी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह यंत्र जो दृष्टि रेखा पर नहीं रहने वाले वस्तुओं को, को भी देखा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पेरिस्कोप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कटी गई फसल से बीजों या दानों को अलग करना क्या कहलाता है? काटी गई फसल से, तो इसका सही आंसर हो जाएगा थ्रेसिंग। उनतीस नंबर क्वेश्चन, अनाज के भंडारों, भंडारण के लिए अनाज में नमी की मात्रा क्या होनी चाहिए? कितनी मात्रा है तो हम अनाज को भंडारित कर सकते हैं? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह प्रतिशत से कम अगर उसमें नमी की मात्रा है तो हम उसे भंडार कर सकते हैं। तीस नंबर क्वेश्चन, किसी जीव को किसानों का मित्र कहा जाता है, तो आपको ये पता होगा केचुआ को, ठीक है। इकतीस नंबर क्वेश्चन, सूर्य के सबसे ऊपरी सतह का तापमान कितना होता है? ऊपरी सतह का तापमान होता है छह हजार डिग्री सेल्सियस। बत्तीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन प्राकृतिक उपग्रह नहीं है? प्राकृतिक उपग्रह नहीं है पूछा गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आर्यभट्ट। आर्यभट्ट जो है वो एक कृत्रिम उपग्रह है जो भारत द्वारा अंतरिक्ष भेजा गया था। तैंतीस नंबर क्वेश्चन, किस ग्रह का द्रव्यमान सबसे अधिक है? द्रव्यमान सबसे अधिक है आपका बृहस्पति का। चौंतीस नंबर क्वेश्चन, घर्षण हमेशा क्या होता है? तो घर्षण जो होता है हमेशा आरोपित बल का विरोध करती है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन, घर्षण निर्भर करता है दो के पृष्ठ की आकृति पर और वस्तु के भार पर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोनों पर घर्षण निर्भर करता है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन, घर्षण बढ़ने का तरीका निम्न में से कौन सा है? तो घर्षण बढ़ने का जो तरीका है वो है सतह रुखड़ा कर, ठीक है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन संश्लेषित रेशा है? संश्लेषित रेशा और प्राकृतिक रेशा, तो यहाँ पे संश्लेषित रेशा बोला गया, तो संश्लेषित जो रेशा है वो है नायलॉन। अड़तीस नंबर क्वेश्चन जो है वो है निम्न में से फोर आर में नहीं है? जो फोर आर दिखाई देता है उसमें से इनमें से कौन सा नहीं है? तो रिमूव नहीं है। रिडक्स, रीयूज, रिसाइकल ये तीनों है, लेकिन रिमूव का ऑप्शन वहाँ पे नहीं रहता है, वो उसमें नहीं कहा जाता। उनचालीस नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन पिघल जाती है परंतु जलती नहीं? पिघल जाती लेकिन जलती नहीं है, नायलॉन, ठीक है, वो पिघलेगा लेकिन जलेगा नहीं। चालीस नंबर क्वेश्चन, आवृत्ति का मात्रक क्या है? तो आवृत्ति का जो मात्रक है वो है हर्ट्ज, जिसे जे एच के रूप में लिखा जाता है। इकचालीस नंबर क्वेश्चन, एक कंपन में लगे समय को क्या कहते हैं? तो इसे कहा जाता है आपका आवर्तकाल। बयालीस नंबर क्वेश्चन, ध्वनि संचारित हो जा सकती है। ध्वनि जो होती है वो किसमें संचारित हो सकती है? तो इसमें यहाँ पे जो ऑप्शन है उसमें हो जाएगा ठोस द्रव्य गैस, तीनों में। तिरालीस नंबर क्वेश्चन, किसी अवशोषित वस्तु से आवेश को पृथ्वी में स्थानांतरित होने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, भूसंपर्कन। चौवालीस नंबर क्वेश्चन, भूकंप की शक्ति के परिमाप परिमाण को कैसे मापा जाता है? तो इसका जो भूकंप की तीव्रता कितनी थी उसको मापा जाता है सिस्मोग्राफ द्वारा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, आवेश कितने प्रकार के होते हैं? तो आवेश जो होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन, वायुमंडल में निलंबित सूक्ष्म ठोस या तरल कण के बादल को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है आपका एरोसोल, एरोसोल नाम से उसे जाना जाता है। सैंतालीस नंबर जो क्वेश्चन है वो है वायुमंडल में ऑक्सीजन गैस कितना प्रतिशत है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वायुमंडल में जो ऑक्सीजन गैस है वो है आपका इक्कीस प्रतिशत। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, वनोन्मूलन का स्थायी हल क्या है? स्थायी हल पूछा गया है तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुनर्वनरोपण। वनोन्मूलन एक तरफ से जंगल कट रहा है तो दूसरी जगह पर जंगल को फिर से बनाना ही इसका एक स्थायी हल है। उनचास नंबर, काला सोना किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे काला सोना पूछा गया तो ये कहा जाता है पेट्रोलियम को। पचास नंबर और लास्ट क्वेश्चन जो है वो है कौन सा प्राकृतिक संसाधन नहीं है? प्राकृतिक संसाधन नहीं है पूछा है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कपड़ा। कप, क्योंकि कपड़ा का आविष्कार हमने किया है, ये प्रकृति से नहीं आया है। हो सकता है इसके निर्माण में प्रकृति की चीज़ें हैं लेकिन ये एक प्राकृतिक चीज़ नहीं है। तो इस तरह से आपका जो पचास क्वेश्चन है इस मॉडल क्वेश्चन का ये पूरा होता है। ये आपके एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो आपको इससे कितनी मदद मिली ये आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और नेक्स्ट आप किससे रिलेटेड को वीडियो देखना चाहते हैं ये भी आप मुझे बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। साथ ही और भी इम्पोर्टेंट अपडेट के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।